नमस्कार, स्वागत है आप सभी का YT Education पे। बिहार सिपाही भर्ती, मद्य निषेध और फायरमैन की भर्ती को लेकर यहाँ पे रोज सुबह 10 बजे हम लोग ये प्रैक्टिस सेट दे रहे हैं, जो कि आज ये सेट नंबर सोलहवां होगा, जो कि आप लोगों के लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग भी इस सेट को लगाएं और इसी पैटर्न पे आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो इसको एक बार प्रैक्टिस सेट में जरूर दिमाग में लाइएगा और इसका प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, लेकर चलते हैं उन सभी प्रश्नों पर जो कि आज आपसे यहाँ से पूछे जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन है कि ये सारी संख्याएं दी गई हैं, प्रत्येक संख्या में कौन सी संख्या को जोड़ा जाना चाहिए ताकि इस क्रम में प्राप्त जो संख्याएं हैं ये समानुपात है। तो ध्यान रखिएगा, एट प्लस एक्स कर लीजिएगा is to thirteen plus x कर लीजिएगा, और समानुपात बोल रहा है, जी हाँ, तो ये समानुपात का यहाँ चिन्ह लगा देंगे, छब्बीस प्लस एक्स कर लीजिएगा और चालीस प्लस एक्स कर लीजिएगा। अब ये जो समानुपात होता है वो इक्वल्स टू के बराबर होता है, तो अब हम लोग यहाँ से x का वैल्यू निकाल लेंगे, तो x का वैल्यू टू आएगा, इसलिए आंसर डी हो जाएगा हमारा। समझ गए। सवाल नंबर दो पे चलते हैं। सलमा कोई वस्तु खरीदती है और फिर उसे आठ सौ दस रुपये में बेच देती है, दस प्रतिशत हानि पर बेचती है। तो भाई आठ सौ दस पे ये दस परसेंट हानि, यानी कि नब्बे परसेंट तो लाभ ही हो रहा है इसको, दस परसेंट हानि बेच रही है तो नब्बे परसेंट का तो लाभ हो रहा है। लेकिन बोल रहा है कि चार परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए उस वस्तु को किस मूल्य पर बेचना चाहिए। तो भाई ये चार परसेंट लाभ होगा तो कितना होगा, एक सौ चार परसेंट होगा। तो आठ सौ दस कितने पे, नब्बे परसेंट पे बेच रही है, लाभ है, और लाभ की ही बात कर रहे हैं तो एक सौ चार पे, ठीक है। तो ये वैल्यू निकल कर आएगा नौ सौ छत्तीस रुपया। तो बी हमारा उत्तर हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा। सवाल नंबर तीन, दो टंकी है ए और बी, पानी की मात्रा का अनुपात जो है छः टू फाइव है। टैंक ए जो है पानी की मात्रा तीस परसेंट वृद्धि की जाती है और टैंक बी के पानी की मात्रा कितने प्रतिशत की वृद्धि की जानी चाहिए कि दोनों ही टंकियों में पानी का मात्रा बिल्कुल समान हो। तो ये सवाल कैसे निकलेगा, तो अभीष्ट जो जो आपका प्रतिशत वृद्धि हो रहा है उसको एक्स मान लीजिए इस बार, ठीक है, जो वृद्धि हो रहा है तो छह का तीस प्रतिशत मतलब कि एक सौ तीस, ठीक है, यानी कि तीस परसेंट वृद्धि हो रहा है, ये वृद्धि की बात हो रही है, कमी होता तो माइनस करते हैं। तो सौ में तीस परसेंट की वृद्धि यानी कि एक सौ तीस हो रही है, तो छह का एक सौ तीस प्रतिशत कितने बराबर है, तो पांच के सौ प्लस एक्स के बराबर है। चूंकि यही हम लोगों ने किया है, एक समय तो पता नहीं है कि कितना ये वृद्धि की जानी चाहिए, तो ये ध्यान रखिएगा सौ प्लस एक्स का कितना प्रतिशत बढ़ेगा ये निकालना अपने को। तो बस यहाँ पे इस इक्वल्स टू कर दीजिए आपका छः का एक सौ तीस प्रतिशत, ठीक है। तो यहाँ पे निकल के आ जाएगा एक्स का वैल्यू छप्पन प्रतिशत। तो आंसर कर लीजिएगा B, A is the correct answer. सवाल नंबर तीन पे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे चार पे तीन सौ बीस राशि कितनी अवधि के लिए बढ़ाकर चार सौ पाँच हो जाएगी यदि ब्याज की गणना साढ़े बारह परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज जो चक्रवृद्धि के आधार पर की जाती है। तो, तो यहाँ से नोट कर लीजिएगा आप लोग, जी हाँ, तीन सौ बीस रुपया राशि कितनी अवधि के लिए बढ़ाया जाए कि ये चार सौ पाँच रुपया हो जाए।
समझ गए। तो आप लोगों को मिश्रधन का पता होना चाहिए कि फॉर्मूला क्या होना चाहिए, P equal to one plus R by hundred equal to time. तो हमें टाइम निकालना है यहाँ पे, सिंपल सी बात है। ये ए हमें पता है कितना है, तो तीन सौ बीस रुपया है, ये पता है आप लोग को, नहीं चार सौ पाँच रुपया, सॉरी तीन सौ बीस रुपया आपका मूलधन है। तो चार सौ पाँच इसको हम लोग इधर ला देंगे पी को, तो बटे में तीन सौ बीस is equal to one plus R कितना है साढ़े बारह परसेंट, तो साढ़े बारह परसेंट और ये टाइम निकालना अपने को। अब यहाँ से टाइम निकाल लेंगे, इसको काट दीजिएगा, ये कट जाएगा इक्यासी बटे चौंसठ हो जाएगा, और ये जो है नौ और आठ का स्क्वायर हो जाएगा, तो यानी कि इधर भी नौ बटे आठ निकल जाएगा, तो आपका टी का वैल्यू क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, तो दो वर्ष निकल जाएगा हमारा आंसर। सवाल नंबर पाँच, sine theta into cos theta plus sine theta into cos theta का मान कितना होता है? तो याद रखिएगा हमेशा sine A into sine into cos B plus sine B into cos A का फॉर्मूला एक होता है। ये फॉर्मूले पे आधारित है, इसलिए आंसर यहाँ पे सिंपल यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा ए और बी का वैल्यू नब, नब्बे निकलेगा ना, सत्तर और बीस है ना, बीस और सत्तर नब्बे होता है, और sine theta sine ninety degree का भी वैल्यू वन होता है, ऐसे भी हो जाएगा। सवाल नंबर सिक्स, विपरीत दिशाओं में आ रही एक सौ बावन दशमलव पाँच मीटर और एक सौ संतावन दशमलव पाँच मीटर की लंबी दो गाड़ियां हैं, 9.3 पर सेकंड से यहाँ पे एक दूसरे को पार कर जाती हैं, तो दोनों गाड़ियों का संयोजित जो प्रति घंटा है वो कितना होगा, यानी कि हमें टाइम निकालना है यहाँ पे। दोनों गाड़ियों का हम लोग योग निकालेंगे, पहले दोनों को जोड़ दीजिएगा, है ना। चलिए मैं एक्स वन और एक्स टू मान लेता हूँ यहाँ पे, दोनों को जोड़कर और बटे में टाइम से आप डिवाइड कर दीजिएगा। ये टाइम दिया गया है, आपका वेग निकल जाएगा। तो वेग निकल कर कितना आएगा भाई यहाँ पे, तो याद रखिएगा यहाँ पे 120 किलोमीटर आएगा, और इसको अठारह बटे पाँच से गुना कर दीजिएगा, क्योंकि ये किलोमीटर में है और ये सब मीटर में दिया गया, सेकंड में दिया गया, तो ये किलोमीटर पर घंटा आपका निकल कर आ जाएगा दोस्तों। ओके, सवाल नंबर चलते हैं सात पे। एक त्रिभुज जिसके शीर्ष एक वन टू है, माइनस फोर और तीन है और चार और एक है, तो क्षेत्रफल ज्ञात कर लीजिएगा। इसको आप लोग बनाइएगा, इसका आंसर हो जाएगा दस वर्ग इकाई। C is the correct answer. सवाल नंबर आठ, पांच दोस्तों के बीच केक बांटा जाता है, चार को केक का क्रमशः इस अनुपात में दिया गया है हिस्सा मिलता है, तो पांचवे का हिस्सा बताइए। तो भाई इनको जोड़ दीजिएगा चारों का हिस्सा, और एक में से चारों का हिस्सा घटा दीजिएगा, तो इसको जोड़ के दिखेगा तो आंसर आएगा उन्नीस बटे चौबीस। तो एक में से घटा दीजिएगा, एक हिस्सा में से ये चारों को बटा गया होगा, तो एक में से इतना घटा, घटा दीजिएगा तो पांचवें का हिस्सा निकल कर आ जाएगा, पाँच बटे चौबीस आंसर हो जाएगा। B is the correct answer. Number नौ पे चलते हैं। कोई मूलधन किसी निश्चित साधारण ब्याज की दर से दस वर्ष की दुगनी हो जाती है, तो कितने वर्ष वह मूलधन तीन गुना हो जाएगा? सिंपल सा सवाल है यहाँ पे। द, अ, अगर एक्स मानिएगा, मूलधन पी है और एक्स वर्ष के लिए हो रहा है, तीन गुना हो जाएगा, तो दस वर्ष में ये दुगना हो रहा है, यानी कि टू पी हो जाएगा ये।
है ना। तो दस वर्ष का साधारण ब्याज क्या हो जाएगा, टू पी माइनस पी हो जाएगा, यानी कि पी हो जाएगा। तो पी यानी कि जो मूलधन हमने माना है, तो भाई सौ पे हमें निकलता है मूलधन, तो पी गुने हंड्रेड बटे टेन, टेन होगा यहाँ पे, is equal to hundred ten percent. तो ये कट जाएगा दस से, तो ये निकल कर आ जाएगा तीन गुने राशि के लिए दस परसेंट निकल कर आ जाएगा, और तीन गुने है तो थ्री पी माइनस पी कर लीजिएगा is equal to two P. तो भाई टू पी का वैल्यू निकाल लीजिए, अब यहाँ पे यहाँ पे टू पी कर दीजिएगा, तो ये हो जाएगा बीस वर्ष, तो आंसर यहाँ पे बीस वर्ष है। सवाल नंबर दस, रमेश एक पंखा उसी अंकित कीमत से पच्चीस परसेंट के बट्टे पर खरीदता है और वह उसे छः सौ साठ रुपये में बेचकर दस परसेंट का मुनाफा कमा लेता है। तो भाई पंखे का अंकित मूल्य क्या है यहाँ पे? तो पंखे का अंकित मूल्य तो नहीं, पर क्रय मूल्य हमें सौ मानना पड़ेगा यहाँ पे, जो कि हमें नहीं पता है। और विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा भाई? तो विक्रय मूल्य यहाँ पे बोल रहा है कि वो उसे छः सौ साठ रुपये में बेचकर दस परसेंट का मुनाफा कमाता है। तो दस परसेंट का मुनाफा यानी कि दस, यानी कि एक सौ दस हो गया इसका विक्रय मूल्य। ये तो क्लियर है आपका। वास्तविक क्रय मूल्य निकाल लीजिएगा तो सौ बटे एक सौ दस गुने में छः सौ साठ यानी कि छः सौ रुपये। तो छः सौ रुपये हमारा एक्चुअल प्राइस है और ये अंकित मूल्य पे पच्चीस परसेंट का बट्टा कमा रहा है, मतलब छूट दे रहा है, ठीक है। तो वो 600 पे नहीं निकालेंगे हम लोग, यहाँ पे 600 हमारा मेन जो क्रय मूल्य है उस जो भी पंखा का वो है हमारा। तो बट्टा के बाद जो मूल्य निकलेगा वो कितना निकलेगा, तो 100 में से 25 परसेंट घटा दीजिएगा, पचहत्तर आएगा। तो पचहत्तर रुपया है इसका। पचहत्तर रुपया पे अंकित मूल्य कितना है, सौ रुपया है। तो एक रुपये पे कितना है, तो सौ बटे पचहत्तर, छः सौ पे कितना है, तो छः सौ गुने सौ बटे पचहत्तर, ठीक है। तो ये निकल कर आ जाएगा आठ सौ रुपया। A is the right answer, ठीक है। अब चलते हैं कुछ हिंदी के सवालों पे दोस्तों। सवाल नंबर ग्यारह पे चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे हिंदी के सवाल हैं। हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी है, तो तैंतीस है, याद रखिएगा। A is the correct answer. बारह, परि, परिमाणवाचक विशेषण से क्या बोध होता है? परिमाणवाचक विशेषण से वे होते हैं जो कि संज्ञा और सर्वनाम के नाप तौल की विशेषता बताते हैं, जैसे थोड़ा बहुत, है ना, ये सब कुछ है। तो यहाँ पे आंसर बी कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं तेरह पे। निम्नलिखित वाक्यों में से संदिग्ध भूतकाल का उदाहरण कौन सा है? आंसर कर लीजिएगा, मैंने वही सामान रखा होगा। ये संदिग्ध में है कि रखा था या नहीं रखा था, तो आंसर डी कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं, लेकिन वो रख चुका है इसलिए भूतकाल है। सवाल नंबर बारह दोस्तों, वीर रस का स्थायी भाव क्या है? तो वीर रस का स्थायी भाव है उत्साह, तो आंसर बी करेंगे। क्रोध, रौद्र, ये रस जो है ना, ये रस का स्थायी भाव है। शोक, करुण जो है रस का स्थायी भाव है। आश्चर्य, अद्भुत, ये रस का स्थायी भाव, स्थायी भाव है। तो याद रखेंगे, आंसर कर लीजिएगा, B is the correct answer.
वीर रस का पूछा गया है। मनोविकार शब्द का संधि विच्छेद चुने। आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे मनोविकार शब्द का संधि विच्छेद, मन प्लस विकार, B is the correct answer, मनोविकार होता है। सवाल नंबर सोलह, उठा चांदी का उज्जवल शंख फूकता हूं भैरव हुंकार, उपरोक्त पंक्ति किनकी है? रामधारी सिंह दिनकर नहीं, आंसर सी हो जाएगा आपका, नोट कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं सत्रह पे, निम्नलिखित में से कौन सा अर्थ अलंकार नहीं है? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, जी हाँ सी श्लेष। अलंकार मूलतः दो प्रकार के होते हैं, शब्द अलंकार और अर्थ अलंकार। शब्द अलंकार के उदाहरण दोस्तों अनुप्रास, यमक, श्लेष हैं, और अर्थ अलंकार के उपमा, रूपक, उपेक्षा, विभावना, इस तरह से होते हैं। तो आंसर यहाँ पे सी कर लेंगे। दोस्तों अनाकानी करना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? अनाकानी करना मतलब कि टाल मटोल करना, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे हम बी कर लेंगे, इज द करेक्ट आंसर. माटी की मूरत किस लेखक की रचना है? आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे Ram Vriksh Benipuri, C is the correct answer, note कर लेंगे। दोस्तों निंदक नियरे राखिए आंगन आंगन कुटी छवाए पंक्ति में प्रयुक्त अलंकार बताएं। तो निंदक नियरे रखिए आंगन कुटी छवाए, इसमें जो अलंकार हुआ है ये है दोस्तों विभावना अलंकार। क्या है ये? विभावना अलंकार, ठीक है। देखिए विभावना में कारण क्या है, यहाँ पे बिना ही कार्य किए ये बनता है, तो आंसर ए कर लीजिएगा। सवाल नंबर इक्कीस, देखिए अंग्रेजी का क्वेश्चन आएगा अब यहाँ पे। Which word means nearly same as scream? Scream S C R E M, scream का मतलब है चिल्लाना, तो इसका सेम वर्ड बताना आपको। चिल्लाना क्या होगा? शॉर्ट, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, शॉर्ट मतलब भी चिल्लाना होता है। सवाल नंबर चलते हैं बाईस पे। नियरली सेम, यहाँ भी सेम वर्ड बताना है हैप्पी का, हैप्पी यानी कि खुश रहना। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे कंटेंट जो लिखा गया है इसका मतलब भी संतुष्ट होना या खुश होना होता है, तो C is the correct answer, similar word ये इसका होता है। देखिए बहुत सारे छात्र पूछते हैं कि सर कैसे इतनी मीनिंग को हम लोग याद रखें, तो जितना प्रैक्टिस सेट में दिया गया है ना इंग्लिश, उतना ही पढ़ लीजिए, काम हो जाएगा आपका। और हिंदी का भी क्वेश्चन मैं वही बोलूँगा, मेन फोकस आपको GK GS पे करना है और मैथ्स पे कर लीजिएगा, क्योंकि GK GS और इस बार हो सकता है कि मैथ ज़्यादा भी पूछ दिया जाए, दस के बदले पंद्रह क्वेश्चन पूछ दिया जाए, क्योंकि इस बार जो है सिलेबस हल्का है, दसवीं कक्षा के आधार पे है, तो पेपर को अगर टफ कहीं बनाया जाएगा तो आपको दसवीं कक्षा का यह मैथ पूछकर टफ किया जा सकता है।
Choose the appropriate option of the complete sentence. The men are working, their fill in the blanks are at home. तेईस का उत्तर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे, जी हाँ आंसर कर लीजिएगा, it's a D. The men are working, their wives are, उनकी बीवियां जो है घरों पे होती हैं या घरों पे हैं। ये इसका पूरा सेंटेंस यहाँ पे क्लियर होता है दोस्तों। आंसर यहाँ पे क्या कर लेंगे, the men are working their wives, है ना, वाइफ्स यानी कि पत्नियां, उनकी पत्नियां। तो ये सेंटेंस एक्चुअली बनाना है यहाँ पे, इसलिए ऐसा हो रहा है, तो ये ध्यान रखेंगे यहाँ पे, ठीक है। चलिए सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों चौबीस पे, राहुल वर्क्स लेस, तो आंसर कर लीजिएगा यहाँ पे, it's carefully, Rahul works less carefully than Mohan, ठीक है। तो मेन वर्ब है यहाँ पे और वर्क के कारण यहाँ पे खाली स्थान पर एडवर्ब का हम प्रयोग कर रहे हैं, तो इसलिए केयरफुली एक एडवर्ब है यहाँ पे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं चौबीस पच्चीस पे दोस्तों, it fill in the blanks all day long yesterday, तो यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, इट, जी हाँ, रेंड है ना, मतलब पास्ट टेंस में जाएगा, बीता हुआ कल की बात कर रहा है यहाँ पे, तो ये जिसके साथ हम लोग वर्ब का दूसरा फॉर्म लेंगे तो रेंड हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो it rained all day long yesterday, कल की बात हो रही है, बीते हुए कल की, तो इसलिए। सवाल नंबर छब्बीस, rearrange the following word and to make the meaningful sentence choose the correct sequence. आपको ये जो है एक सीक्वेंस दिया गया है जो कि इधर उधर है, ठीक है, इसको सही से बताना है, सजाना है आपको, ठीक है। तो अब आपको रीअरेंजिंग करना है। तो देखिए ये सब ना बैंकिंग के क्वेश्चन होते हैं, बैंक में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बट वो थोड़ा सा कठिन होते हैं, यहाँ पे आपको थोड़ा सा ईजी दिया जाएगा, तो ध्यान से देखिए। जो वाक्य को सार्थक क्रम में बनाने के लिए, तो पहले तो हम उठाएंगे यहाँ से बी से, आई वाज क्वाइट हैप्पी, तो यानी कि ए लिख दीजिएगा, आई वाज क्वाइट हैप्पी। उसके बाद to receive the first prize, to receive the first prize, यानी कि यहाँ पे आंसर क्या कर लेंगे हम लोग, बी ए डी सी, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा A is the correct answer. सवाल नंबर सत्ताईस, protect we must natural resource our, तो आंसर यहाँ पे कीजिएगा वी जो है हमारा सब्जेक्ट बन जाएगा यहाँ पे, तो we must protect our natural resources, we must protect our, our यहाँ पे है और नेचुरल रिसोर्सेज, तो आंसर क्या बनेगा यहाँ पे हमारा, तो सत्ताईस का उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों बी ए डी सी। सवाल नंबर चलते हैं अट्ठाईस पे, choose the appropriate option to fill the blanks. चलिए जो आपको यहाँ पे बताना है कि कुछ अप्रोप्रिएट ऑप्शन के जरिए, तो ऑप्शन यहाँ पे है भाई चार, one who lead an accurate life, सॉरी माफ करेंगे, one who leads an austere life, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे। तो इसका जो मतलब है कि जो व्यक्ति कठिन जीवन जीता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, तो एसेटिक कहते हैं, ठीक है, तो एसेटिक होगा यहाँ पर। तो यहाँ पे आंसर करिएगा, कठिन जीवन जीने वाले लोगों को हम लोग क्या कहते हैं, एसेटिक कहते हैं भाई। सवाल नंबर उनतीस, a person who present, a person who present, note कर लीजिएगा यहाँ पर, a person who present a radio television programme. तो आंसर यहाँ पे कर लीजिएगा दोस्तों, टेलीविजन या फिर रेडियो के प्रोग्राम को प्रेजेंट करने के लिए हम लोग उसको कौन कहते हैं, उसको क्या कहते हैं, एंकर कहते हैं, ठीक है, तो एंकर हो जाएगा यहाँ पे, D is the right answer. Next, translate the sentences. देखिए आंसर कीजिएगा यहाँ पे, भारत का इतिहास गौरवशाली है, तो इसका ट्रांसलेशन क्या होगा, तो भारत का इतिहास गौरवशाली है तो the history of India is glorious. तो आंसर कर लीजिएगा C is the correct answer, note कर सकते हैं यहाँ से, जी हाँ, C is the right answer. सवाल नंबर चलते इकतीस पे, पृथ्वी से किसी आकाशगंगा की दूरी दस के पावर पच्चीस मीटर पर है, कोटि होती है। आकाशगंगा में पृथ्वी तक पहुंचने के लिए प्रकाश द्वारा लिया गया समय क्या होगा, तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, ये हो जाएगा जी हाँ three into ten to power sixteen second. सवाल नंबर बत्तीस, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है, तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे कि जब कोई कण अपने शुरुआती बिंदु पर लौटता है तो इसका विस्थापन शून्य नहीं होता है, यह कथन सही नहीं है, क्योंकि देखिए यहाँ तीस जो हमारा तीसरा कथन है वो गलत है, जो कि यहाँ पे अगर बात करें बिंदु पर वापस आ जाता है तो उसका विस्थापन शून्य नहीं, नहीं कि शून्य होता है उसका, क्योंकि वो एक सदिश राशि हो जाता है विस्थापन हमारा। तो याद रखिए आप एक सर्कुलर पथ पे आप घूमते रहेंगे तो आपका वर्क डन क्या होगा, जीरो होगा। उसी तरह दीवार पे आप धक्का देते रह जाएंगे तो क्या होगा, आपका वर्क डन जीरो हो जाएगा। तो इसीलिए ये आंसर यहाँ पे हमारा गलत होता है। सवाल नंबर चलते हैं तैंतीस पे, एक स्थान से दूसरे स्थान पर ऊष्मा के संचरण के लिए माध्यम आवश्यक है। बिल्कुल याद रखिएगा, एक स्थान से दूसरे स्थान पर ऊष्मा के लिए संचरण के लिए माध्यम आवश्यक है, बिल्कुल चालन में और संवहन में। तो आंसर हमारा डी हो जाएगा, ए और बी दोनों। सवाल नंबर चौंतीस, कोई द्रव्य ठोस पृष्ठ को गीला नहीं करता है यदि स्पर्श कोण, यदि स्पर्श कोण नब्बे डिग्री से बड़ा होता है, तो D is the correct answer. सवाल नंबर पैंतीस, स्थायी अश्यान और अस्पीड़, ठीक है, स्थायी अश्यान और अंशपीड़ के लिए बर्नौली का थ्योरम जो है समीकरण क्या व्यक्त करता है, तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे ये ऊर्जा के संरक्षण को यह व्यक्त करता है। तो सी उत्तर हो जाएगा हमारा यहाँ से P plus half P V square plus P G H is equal to नियतांक होता है ये हमारा, इसलिए ये निकलेगा हमारा। सवाल नंबर छत्तीस, एक किलोग्राम द्रव्यमान और तीन सेंटीमीटर त्रिज्या के किसी ठोस गोले को इसके केंद्र से केंद्र से जाती हुई अक्ष के पारित 50 रेडियन पर सेकंड के कोणीय वेग से घुमाया जाता है तो घूर्णन की गतिज ऊर्जा क्या होगी? बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, आंसर कीजिएगा नौ बटे बीस जूल होगा। B is the correct answer, नौ बटे बीस जूल होगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे सैंतीस पे, एम के एस पद्धति में जी का क्या मान होगा? जी यानी कि ग्रेविटेशन, तो 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होगा। तो आंसर क्या कर लेंगे, B is the right answer. Next सवाल नंबर अड़तीस, एक समतल कांच के गुटके को विभिन्न रंगों के अक्षरों से ऊपर रखा जाता है, वो अक्षर जो न्यूनतम उठा हुआ प्रतीत होता है वो कौन सा कलर होता है? आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे एक समतल कांच के गुटके के विभिन्न रंगों के अक्षरों के ऊपर रखा जाता है, वो अक्षर जो न्यूनतम उठा हुआ प्रतीत होता है वो होता है लाल रंग। सवाल नंबर उनचालीस, लोहे के पतले टुकड़े को तीव्र विद्युत धारा बहती हुई परिनलिका में रखने पर चुंबकीय दिशा में घूम जाता है। लोहे के पतले टुकड़े को तीव्र विद्युत धारा बहती हुई परिनलिका में रखने पर चुंबकीय दिशा में घूम जाता है। बिल्कुल आंसर कीजिएगा, सभी डोमिनो के सभी परमाणु जो कि घूम जाते हैं। C is the right answer. सवाल नंबर चालीस, जब प्रकाश तरंग हवा से कांच में प्रवेश करती है तो प्रभावित चर होते हैं। तो तरंग दैर्ध्य जब भी प्रवेश करेगा, प्रभावित करेगा, तो आंसर कीजिएगा तरंग दैर्ध्य और उसके वेग को प्रभावित करेगा। प्रकाश की तरंगे जब भी हवा और कांच से प्रवेश करेगी तो प्रभावित तरंग दैर्ध्य और उसका वेग होगा दोस्तों, याद रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 41 पे। दोस्तों समूह 16 के तत्वों में रेडियो सक्रिय है, आंसर करेंगे यहाँ पे। बिल्कुल समूह 16 यानी कि ग्रुप 16 के तत्वों में है पोलोनियम और रेडियो सक्रिय तत्व है, तो याद रखेंगे आंसर क्या कर लीजिएगा, A is the correct answer. सवाल नंबर बयालीस, निम्नलिखित में से किस तत्व का घनत्व सबसे अधिक होता है? निम्नलिखित में से किस तत्व का घनत्व सबसे अधिक होता है? आंसर करेंगे यहाँ पे ओस्मियम का होता है। तो आंसर यहाँ पे सी दिख रहा है आपको, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। ओस्मियम का घनत्व जो है बाईस दशमलव छह ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होता है दोस्तों, लिख लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं तैतालीस पे, प्राकृतिक गैस में होता है, प्राकृतिक गैस में क्या होता है भाई, अस्सी परसेंट मीथेन मिला होता है। प्राकृतिक गैस में मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन भी मिश्रण होता है, लेकिन अस्सी परसेंट मीथेन होता है, याद रखिएगा। मीथेन का सूत्र क्या होता है, सी एच फोर। सवाल नंबर चलते हैं फोर्टी फोर पे, हैबर विधि द्वारा अमोनिया के निर्माण में उपयुक्त अवस्थाएं कौन सी हैं? हैबर विधि के द्वारा अमोनिया के निर्माण में उपयुक्त अवस्थाएं हैं अधिक दाब और अधिक ताप का होना, तो बी हमारा उत्तर सही है, यहाँ पे नोट कर लेंगे। सवाल नंबर पैंतालीस, निम्नलिखित में से किस तत्व का आयनिक विभव सबसे कम होता है? आयनिक विभव सबसे कम होता है दोस्तों यहाँ पे, जी हाँ, इसका होता है जिसमें कि एक इलेक्ट्रॉन इसमें बाहर निकल के आता है, ठीक है। और जो इसका आयन विभव होता है ये ऊर्जा की मात्रा को हम लोग कहते हैं इसके, ठीक है। तो आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने पर आयनन विभव और ऊर्जा का मान बढ़ता है और किसी वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर आयनन का विभव घटता भी है। तो freon is the right answer, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं 46 पे। यदि किसी गैस के नियत द्रव्यमान का आयतन स्थिर ताप पर आधा कर दिया जाए तो उसका दाब कितना हो जाएगा? तो आंसर कीजिएगा दोगुना हो जाएगा। B is the correct answer. सवाल नंबर 47, नीचे दिए गए इकाइयों में से कौन सी इकाई दाब की है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे ये सभी, टॉर, बार, मानक, ये सभी। सवाल नंबर 48 दोस्तों, उच्चतम ध्रुवीय संयोजक बंधन निम्नलिखित में उपस्थित है। आंसर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे सी, जी हाँ नोट कर लीजिएगा दोस्तों, ये ध्रुवीय संयोजक बंधन एच एफ में उपस्थित होते हैं दोस्तों, इलेक्ट्रोनेफिनिटी होता है ये दोस्तों, याद रखिएगा। इसमें एच एफ में फ्लोरीन की विद्युत ऋणात्मकता होती है, इसलिए आंसर सी कर लेंगे। सवाल नंबर 49, आणविक विमाओं में कोलाइडी कणों का पृथक्करण क्या कहलाता है? आणविक विमाओं में कोलाइडी कणों का पृथक्करण डायलिसिस कहलाता है दोस्तों। B is the correct answer, note कर लेंगे यहाँ से। सवाल नंबर 50, क्लोरोफिल को जलाने पर कौन सा तत्व प्राप्त होता है? आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, क्लोरोफिल को जलाने पे कौन सा तत्व प्राप्त होता है? तो आंसर कर लीजिएगा C is the correct answer, magnesium प्राप्त होता है हमें यहाँ पे। सवाल नंबर 51, शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? शरीर की सबसे बड़ी कोशिका को क्या कहते हैं? सबसे बड़ी कोशिका को कहते हैं दोस्तों यहाँ पे तंत्रिका कोशिका। B is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं 52 पे, श्वसन भागफल में से एक नहीं होता है, मतलब श्वसन जो है भागफल एक से कम नहीं होता है। याद रखिएगा कार्बोहाइड्रेट का श्वसन भागफल एक से कम नहीं होता है, इसका मान एक ही होता है, ठीक है। तो आंसर ए कर लीजिएगा, इसका मान क्या होता है? एक होता है। सवाल नंबर 53, माँ के शरीर के अंदर बच्चे के विकास, है ना, मनुष्य के मामले में पूछा जा रहा है, लगभग कितने महीने में लग जाते हैं? तो आंसर कर लीजिएगा 9 महीने लग जाते हैं सामान्यतः, ठीक है। किंतु अपवादिक परिस्थितियों में यह समयावधि घट भी सकता है और बढ़ भी सकता है। अधिकांश जंतु एक लिंगी होते हैं, वैसे जीव जो कि दो बच्चों, वैसे जो कि बच्चों को जन्म देते हैं उसे हम लोग जरायुज कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। 253 दिन या दो दिन में यह बन जाता है, है ना, तो इसलिए मनुष्य के बच्चे को। सवाल नंबर पहला, प्रकाश संश्लेषी ऑक्सीजन उत्पन्न करने वाला जीव पृथ्वी पर प्रकट हुआ था।
आंसर कीजिएगा, पहला प्रकाश संश्लेषी ऑक्सीजन उत्पन्न करने वाला जीव पृथ्वी पर साइनोबैक्टीरिया प्रकट हुआ था। तो आंसर कर लीजिएगा A is the correct answer. सवाल नंबर पचपन, मानव कान के किस भाग में प्राप्त ध्वनि के अनुसार कंपन होता है? मानव प्रकाश संश्लेषण ऑक्सीजन उत्पन्न करने वाला जीव, तो साइनोबैक्टीरिया का नाम याद रखिएगा भाई। साइनोबैक्टीरिया जो है ना वो नील हरित शैवाल होते हैं, ये भी याद रखिएगा। बट दूसरा क्वेश्चन है कि मानव कान के किस भाग में प्राप्त ध्वनि के अनुसार कंपन होता है? तो आंसर कीजिएगा दोस्तों कर्णपटही झिल्ली, D is the correct answer. ठीक है, सवाल नंबर छप्पन, निम्नलिखित में से कौन सा सरल स्थायी ऊतक नहीं है? नहीं बोल दिया जाएगा तो जाइलम लिख लीजिएगा, इज द राइट आंसर. सवाल नंबर संतावन, लोसुंग त्योहार कहाँ का लोकप्रिय त्योहार है? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, ये सिक्किम का त्योहार है, B is the correct answer. सवाल नंबर अट्ठावन, शराबबंदी लागू करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन है? अट्ठावन का आंसर कर लीजिएगा गुजरात है दोस्तों। जी हाँ, उन्नीस सौ पैंसठ में शराबबंदी शुरू की गई थी यहाँ पे। ठीक है, केरल में दो हज़ार चौदह में किया गया है, ये भी ध्यान रखिएगा। और बिहार में दोस्तों तो पता ही आपको दो हज़ार सोलह में किया गया है। नागालैंड में दोस्तों बिल्कुल याद रखेंगे, नागालैंड में अभी शराबबंदी नहीं है। सवाल नंबर चलते हैं उनसठ पे, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो नहीं है तो देखिएगा आंसर कर लीजिएगा यहाँ पर। ठीक है, नहीं है यहाँ पे शांत घाटी आंदोलन जो है ये बाबा आमटे को सम्मिलित किया गया है, जो कि गलत होता है यहाँ पे। ठीक है, शांत घाटी आंदोलन जो है ये सुगाथा कुमारी के नेतृत्व में हुआ था। किसके? सुगाथा कुमारी, सुगाथा कुमारी। सवाल नंबर चलते हैं साठ पे दोस्तों, गरीबों की कथकली किस नृत्य को कहा गया है? तो ये याद रखिएगा, गरीबों की कथकली किस नृत्य को कहा गया है? बिल्कुल आंसर कर लीजिएगा सी, ओटनतुल को। ठीक है, ओटनतुल, ओटनतुल को कहा गया है। और मोहिनीअट्टम केरल का है, यही ध्यान रखिएगा। इकसठ, ऑरेंज क्रांति निम्नलिखित में से किस एक देश की संबंधित है? तो ऑरेंज क्रांति जो है, रेवोल्यूशन जो है यूक्रेन से संबंधित है, याद रखेंगे। D is the right answer, क्योंकि यूक्रेन अभी हाल ही में चर्चा में भी है और दो हज़ार चार में ये ऑरेंज क्रांति यहाँ पे लाया गया था दोस्तों। ठीक है, नोट कर लीजिएगा। और ये ऑरेंज क्रांति नारंगी यानी कि संतरे की उपज से है संबंधित। नोट्रे डेम कैथेड्रल है ना, ये कहाँ पर है? आंसर कीजिएगा दोस्तों 62 का। जी हाँ, <coughs> नोट्रे डेम जो है कैथेड्रल जो है ये कहाँ पर है? तो पेरिस में है, याद रखेंगे। D is the correct answer, note कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सवाल नंबर 63, सती प्रथा को निरुत्साहित करने वाला मुगल सम्राट कौन था? तो भाई अकबर थे, C is the correct answer. Delhi के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसे इतिहासकारों ने विरोध भाषाओं का मिश्रण बताया है?
तो मोहम्मद बिन तुगलक को इतिहासकारों ने विरोधाभासों का मिश्रण बताया है। तो आंसर हम यहाँ पे डी कर लेंगे, is the right answer. Bharat में प्रथम स्वर्ण मुद्राएं किसे चलाई गई है? भारत में प्रथम स्वर्ण मुद्राएं यूनानियों ने चलाई थी। किसने? यूनानियों ने चलाई थी। सवाल नंबर 66, राज्यालय जो भी है, राज्यालय जो है हड़प नीति निम्नलिखित में से किसके द्वारा लागू किया गया था? आंसर कीजिएगा दोस्तों, डलहौजी के द्वारा लागू किया गया था। सवाल नंबर 67, दीने इलाही एक नया धर्म निम्नलिखित में से किसके द्वारा शुरू किया गया था? दीने इलाही तो याद रखेंगे दोस्तों अकबर के द्वारा किया गया था पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में। सवाल नंबर 68, भारतीय वन सेवा का स्थापना कब किया गया था? आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे 1963 में किया गया था। सवाल नंबर, धरती आबा किसे कहा जाता है? धरती आबा बिरसा मुंडा को कहा जाता है, जो कि झारखंड की धरती से संबंधित है। C is the correct answer. सवाल नंबर 70, किस पेड़ से हम कुनैन प्राप्त करते हैं? आंसर कीजिएगा दोस्तों, सिनकोना पेड़ से। B is the correct answer. सवाल नंबर 71, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व कितना था? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे A is the correct answer, तीन सौ बिरासी प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर था। सवाल नंबर 72, भारत का देशांतरीय विस्तार क्या है? तो यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे है अड़सठ डिग्री सात मिनट जी हाँ ईस्ट, जो कि संतानवे डिग्री और पच्चीस ईस्ट है आपका मिनट में। सवाल नंबर चलते हैं तिहत्तर पे, बिहू किस राज्य का लोक नृत्य है? असम का है, याद रखेंगे। सवाल नंबर चौहत्तर, भारत का प्रथम उर्वरक संयंत्र कहाँ लगाया गया था? तो बिल्कुल याद रखेंगे सिंदरी में लगाया गया था। D is the correct answer. सवाल नंबर पचहत्तर, राज्यपाल की नियुक्ति कितने वर्षों के लिए की जाती है? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे पाँच वर्षों के लिए की जाती है। ठीक है, एक राज्यपाल की कार्यपालिका का प्रधान भी होता है, ये ध्यान रखें। दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों का आयोजित अयोग्यता संबंधी विवरण संविधान के किस अनुसूची में दिया गया है? दल बदल के आधार पर निर्वाचन सदस्यों का अयोग्यता संबंधी विवरण जो है दसवीं अनुसूची में दिया गया है दोस्तों। C is the correct answer. Number seventy seven, निम्नलिखित में से कौन सा पौधा थैलेफाइटा नहीं है? याद रखिएगा, आंसर कर लीजिएगा सी फ्यूनेरिया। सवाल नंबर 78, राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? याद रखिएगा आंसर जगह 1953 में किया गया था, फजल अली की अध्यक्षता में। सवाल नंबर 79 दोस्तों, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के उद्देश्य से भारतीय संविधान में कौन सा संशोधन किया गया है?
बिल्कुल यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा क्वेश्चन नंबर 79 का। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के उद्देश्य से भारतीय संविधान में तिहत्तरवां संविधान संशोधन का संबंध पंचायती राज के त्रिस्तरीय ढांचे का प्रावधान किया गया है। तो आंसर ए कर लेंगे यहाँ पे, इज द राइट आंसर. और चौहत्तरवां संविधान संशोधन नगर पालिका से संबंधित है। सवाल नंबर 80, भारत में सहकारिता का प्रारंभ किया गया है वर्ष कब, वर्ष में, कौन से वर्ष में किया गया? आंसर कर लीजिएगा 1904 में किया गया था। ठीक है, सहकारिता आंदोलन के दौरान कृषि क्षेत्र का सुधार भी किया गया था। सवाल नंबर 81, फल जो है आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो मैंगीफेरा इंडिका, इसका पूरा नाम है मैंगीफेरा इंडिका। तो आंसर सी कर लेंगे। प्याज का नाम क्या है? ओलियम सीपिया। कपास का गैसिपियम, अंगूर का वीटीएस, गन्ना का सुग्रेन्स ऑफिसिनेरम। तो ये सब याद रखिएगा। सवाल नंबर 82, राज्यपाल को पद की शपथ कौन दिलाता है? चलिए आंसर कीजिएगा यहाँ पे दोस्तों, राज्यपाल को उसकी शपथ कौन दिलाता है? तो याद रखिएगा आर्टिकल एक सौ उनसठ के आधार पर राज्यपाल को राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश शपथ दिला सकता है। तो आंसर क्या कर लीजिएगा, B is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं 83 पे, कोंकण रेलवे किस पर्वत श्रेणी में होकर गुजरती है? ठीक है, तो आंसर कर लीजिएगा ए वेस्टर्न घाट। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, खजुराहो का मंदिर चंदेल ने बनवाया था, याद रखेंगे सही है। चंदेल वंश का जो संस्थापक था ननुक के द्वारा 831 में किया गया था। ठीक है, और एलोरा का संबंध राष्ट्रकूट वंश से है, ठीक है, जो कि यहाँ पे गलत है। मीनाक्षी मंदिर मदुरई से संबंधित है, जो कि यहाँ पे गलत है। महाबलीपुरम का संबंध पल्लव वंश से है, ठीक है, ये भी गलत है। मीनाक्षी मंदिर का भी ये गलत है। ठीक है, ये सही है आपका, डी सही है आपका। सवाल नंबर 85, भारतीय तिरंगे का पहली बार जवाहरलाल नेहरू ने कहां पर ध्वजारोहण किया था? आंसर कर लीजिएगा इट्स अ बी, उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में रावी नदी के तट पर। ठीक है, सवाल नंबर छियासी, भारत और चीन के बीच की सीमा क्या कहलाती है? आंसर कर लेंगे मैकमोहन रेखा कहलाती है, इज द करेक्ट आंसर. सवाल नंबर 87, इनमें से कौन सा भारतीय राज्य 5 वन आच्छादित प्रदेशों में से शामिल नहीं है? आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे D Punjab is the correct answer. विश्व के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का निर्माण कौन किया है? बिल्कुल याद रखेंगे, आंसर कीजिएगा इट्स अ बी चीन ने किया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस संगठन का मुख्यालय सुमेलित नहीं है? नहीं बोला गया है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे। तो ओपेक है दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा, आंसर यहाँ पे ये सही है। ओपेक जो है ये गलत है, है ना। ओपेक जो है ज्यूरिख लिखा गया है यहाँ पे, जो कि विकल्प सुमेलित नहीं है। ओपेक का है वियना, ठीक है, वियना याद रखेंगे। आंसर क्या कर लेंगे, बी जो है हमारा गलत है, जो कि सुमेलित नहीं है। इसका क्या होगा, वियना, ठीक है, ये सही है, ये सही है, ये सही है।
हिम की वजह से होने वाली अपरदन का प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? हिम की वजह से होने वाली अपरदन की प्रक्रिया को कहते हैं नेवेशन। क्या कहते हैं भाई? नेवेशन कहते हैं। B is the correct answer. सवाल नंबर इक्यावन इक्यानवे, भारतवर्ष बहुसंख्यक प्रजाति पाई जाती है। तो ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जी हाँ, भारतवर्ष में गोंड जो है बहुसंख्यक प्रजाति पाई जाती है, ठीक है, याद रखेंगे। सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो भील है, ये भी याद रखिएगा। कलकत्ता और आगरा के बीच में टेलीग्राफ लाइन शुरुआत कब हुई थी? याद रखेंगे, B is the correct answer, अठारह सौ तिरपन में। सवाल नंबर 93, किस पेशवा को पेशवा का इतिहास में नाना साहेब की तरह जाना जाता है? आंसर कर लीजिएगा बालाजी बाजीराव को, ठीक है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ चौरानवे, गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ था? आंसर कर लीजिएगा सैन फ्रांसिस्को में था, जो कि 1913 में इसका निर्माण किया गया। खट्टे फल जो कि हम लोग साइट्रस फ्रूट कहते हैं इसको, जिसके लिए कौन सा प्रदेश अधिक विख्यात है? तो आंसर कीजिएगा 95 का आप लोग यहाँ पे दोस्तों, बिल्कुल जी हाँ, खट्टे फलों के लिए जो है विख्यात है। आंसर सी करिएगा, भूमध्य सागरीय वन, ठीक है, ये विख्यात है, जिसमें अंगूर, नींबू, संतरा आदि फल होते हैं। भारत के अधिक सबसे अधिक संतरा नागपुर में होता है और विश्व प्रदेश इम, इमारती लकड़ियों के लिए प्रसिद्ध है, ये ध्यान रखेंगे। एनू जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो एनू जनजाति जापान की है। B is the correct answer, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर 97, दिल्ली के पुराने किले के अंदर किसने किलाए कोहना नामक मस्जिद का निर्माण करवाया था? तो शेर शाह ने करवाया था, याद रखिएगा, A is the correct answer. Sher Shah Suri ने पुराने किले के अंदर किलाए कोहना नामक मस्जिद का निर्माण करवाया था। शेर शाह ने किलाए कोहना जो कि दिल्ली तथा रोहतासगढ़ का किला का निर्माण भी इन्होंने करवाया था दोस्तों, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 98 पे, अभिनव भारत नामक अंग्रेज विरोधी संगठन की स्थापना किसने की थी? बिल्कुल याद रखिएगा, it's B V D Savarkar ने की थी। सवाल नंबर 99, भारत गणराज्य में से वित्तीय आपात स्थिति कब किसके द्वारा घोषित की जा सकती है? राष्ट्रपति कर सकता है वित्तीय आपातकाल की घोषित, और राष्ट्रपति जो है 360 अनुच्छेद के अनुसार वित्तीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है, याद रखेंगे। तीन सौ बावन के तहत ये राष्ट्रीय आपातकाल घोषित कर सकता है और 356 के अधीन राष्ट्रपति शासन लागू कर सकता है। तो तीन है यहाँ पे, ये ध्यान रखिएगा। सवाल नंबर 100, पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना को प्रस्तावित किया गया था ए जी टॉन्सले के द्वारा। A is the correct answer, note कर लीजिएगा। दोस्तों इसका जो है आंसर की हमने यहाँ पे दे रखा है, तो आप लोग भी खुद से एक बार टेस्ट जरूर लगाएंगे इस टेस्ट को देने के बाद। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा और एक प्लीज़ लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।